अपनी सभी समस्याओं के समाधान के लिए संपर्ख करें योगी राज स्तांत्रिक जी को उनका नंबर है 9983428959 जी हाँ इस नंबर पर कॉल करके आप अपनी सभी समस्याओं से निदान पा सकते हैं आज हम आपके लिए लेकर आएं गोरोचन से वशी करण जी हाँ गोरोचन का तिलक गोरोचन का उपयोग गोरोचन तंत्र टोटके अगर आपने गोरोचन शब्द पहले नहीं सुनाय तो हम आपको बता दें कि गोरोचन का इस्तमाल पूजा पाठ में किया जाता है और ये गा कि मस्तक में खास जगे पर मिलता है क्यूंकि गोल, चप्ते, तिकोने, लंबे या फिर चौकोर, आकार का गोरोचन मिल जाता है। गोरोचन के इस्तमाल के बारे में और बातें अगर आपको बताएं तो ये, रवी पुष्य के दिन अगर कोई वेक्ती गोरोचन को केसर, सिंदूर और आवले के साथ पीस कर, साधना के बाद मंत्रों से अभिमंत्रित करके तिलक लगा ले, तो जो भी वेक्ती उसके सामने रखे, किसी देवी देटा की रोज पूझा अगर करते हैं तो गोरोचन की भी रोज आराधना करें, ऐसा करने से गोरोचन की मदद से आपके घर के सभी वास्तु दोश खत्म हो जाते हैं, घर में सुख शान्ती बनी रहती है, अगर कोई सदस सब बिमार है तो रविवार य शुद्ध केसर मिला कर चांदी की डिब्बी में रख लें, रोज सुबह सुर्योदय के समय इसे तिलक लगाए, इससे आपको विशेश लाब मिलेगा, जी हाँ दोस्तों, तो अगर आप भी इसका कुछ वशीकरन के रूप में उपयोग करना चाते हैं, तो हमारे नंबर प स्तांतरिक जी को, उनका नंबर है 9983428959, जी हाँ इस नंबर पर कॉल करके आप अपनी सभी समस्याओं से निदान पा सकते हैं,